वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra और आज यहां पे मैं बताने वाला हूं कि बहुत से पुरुष है जो बहुत ज़्यादा परेशान है क्योंकि उनके साथ में है जो बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। अत्याचार इस तरीके से हो रहा है कि उनकी जो पत्नी है, उनकी जो वाइफ है, उनके ऊपर है जो झूठे मुकदमे दर्ज करवा रही है और वो है जो घुट घुट के जी रहे हैं, यानी कि उनको है जो बहुत ज़्यादा प्रताड़ना झूठे मामलों के अंदर है जो झेलने को मिल रही है, उनका सामना है जो उनको करना पड़ रहा है। अगर उनके साथ में ऐसी घटना हो रही है, यानी कि उनकी वाइफ अगर उनके साथ में रियल में गलत कर रही है, तो यहाँ पे उनकी सुनवाई नहीं होती है, बल्कि उनकी वाइफ की सुनवाई होती है, जबकि गलत वो होती है और गलत होते हुए भी है जो उसकी सुनवाई होती है। यानी कि कहीं पे वो अगर कंप्लेंट दर्ज करवाने के लिए जाती है तो उसकी कंप्लेंट के ऊपर है जो त्वरित कार्रवाई होती है। अगर यहाँ पे पुरुष के साथ में रियल में गलत हो रहा है तो पुरुष की है जो बिल्कुल भी सुनवाई नहीं होती है, यानी कि उसकी कंप्लेंट वगैरह है जो दर्ज नहीं की जाती है या फिर एफआईआर वगैरह नहीं की जाती है, यानी कि चाहे यहाँ पे उसके साथ में कितना ही गलत हो रहा हो। तो यहाँ पे बहुत से पुरुष है जो इस तरीके से परेशान है अपनी पत्नियों से, तो वो चाहते हैं न्याय, यानी कि न्याय लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे पुरुष आयोग की डिमांड कर रहे हैं कि हमारे लिए भी है जो पुरुष आयोग बनना चाहिए, क्योंकि महिलाओं के लिए तो ऐसे बहुत सारे कानून है। जिन महिलाओं के साथ में रियल में गलत होता है तो वो क्या करती हैं कि उन कानूनों का उपयोग करती है और अपना फ़ायदा है जो उठा लेती है। पर यहाँ पे अगर जिन पुरुषों के साथ में रियल में गलत होता है तो कौन से कानून का सहारा ले, यानी कि वो है जो किस कानून के तहत जो न्याय प्राप्त करे। तो यहाँ पे वो चाहते हैं केवल पुरुष आयोग, यानी कि उनके लिए है जो पुरुष आयोग बनना चाहिए। तो दोस्तों, जो भी पीड़ित पुरुष यहाँ पे परेशान है अपनी पत्नियों से और वो अगर पुरुष आयोग की डिमांड कर रहे हैं, उनको अगर पुरुष आयोग बनवाना है तो यहाँ पे उनको है जो अब ये प्रार्थना पत्र है जो लिखना जरूरी हो गया है। ये प्रार्थना पत्र अगर वो लिख देते हैं तो बिल्कुल यहाँ पे है जो जल्द से जल्द है जो पुरुष आयोग बन जाएगा। तो ये कौन सा प्रार्थना पत्र है जिससे यहाँ पे उनका इतना बड़ा है जो सॉल्यूशन हो जाएगा, उनके लिए है जो पुरुष आयोग बन के है जो तैयार हो जाएगा, जिससे है जो उनकी जो भी समस्याएं हैं उनका है जो जल्दी से जल्दी है जो समाधान हो जाएगा। तो ये कौन सा प्रार्थना पत्र है इसकी पूरी जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और वीडियो को अंत तक देखना है तभी है जो पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। और ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ऐसे है जो पुरुषों के साथ में बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है, उनकी है जो कोई सुनवाई करने वाला नहीं है, उनको है जो कोई न्याय दिलवाने वाला नहीं है। तो यहाँ पे पुरुषों की है जो बार बार डिमांड आ रही है कि हमारे लिए है जो पुरुष आयोग बनना चाहिए, क्योंकि हम है जो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। तो यहाँ पे इसी डिमांड को देखते हुए हमारे एक साथी अधिवक्ता ने माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटीशन डाली है पुरुष आयोग की डिमांड के लिए, और वहाँ पे बात रखी है कि ऐसे जो भी पीड़ित पुरुष है उनको न्याय दिलवाने के लिए है जो पुरुष आयोग का जल्द से जल्द है जो गठन होना चाहिए, पुरुष आयोग है जो बनना चाहिए, जिससे है जो पीड़ित पुरुषों को है जो न्याय मिल सके।
तो ये काम है जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर है जो स्टार्ट हो गया है। इसके अलावा भी अगर जल्द से जल्द यहाँ पे पुरुष आयोग अगर चाहते हैं, जो भी पीड़ित पुरुष है तो उनको है जो ये प्रार्थना पत्र लिखना होगा। ये कौन सा प्रार्थना पत्र है और किसको लिखना होगा? तो ये प्रार्थना पत्र लिखना चाहिए प्रधानमंत्री जी को या फिर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को। और इसके अंदर है जो जो भी आपकी समस्या है, यानी कि किस तरीके से आप पीड़ित है, किस तरीके से आपके साथ में है जो अन्याय हो रहा है, सारी बात है जो आपको शॉर्ट के अंदर लिखनी है। आपकी है जो कोई भी सुनवाई नहीं होती है, आपके लिए है जो कोई भी कानून नहीं है। तो यहाँ पे अगर आप पीड़ित है तो आपको है जो न्याय मिलनी चाहिए, आपके लिए भी है जो ऐसा आयोग होना चाहिए, यानी कि आपके लिए भी है जो कानून होना चाहिए जिससे है जो आप अपनी समस्या का है जो समाधान पा सके। तो इस तरीके से है जो आपको ये एप्लीकेशन यानी कि प्रार्थना पत्र है जो लिखना है। तो इससे क्या होगा कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो है जो आपकी याचिका लग चुकी है पुरुष आयोग की डिमांड के लिए, और इस तरीके से अगर आप प्रधानमंत्री जी को और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को अगर इस तरीके से एप्लीकेशन लिखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा है जो आपकी डिमांड अगर होने लगेगी, यानी कि मांग जब होने लगेगी और प्रेशर जब है जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर और यहाँ पे सरकार के ऊपर है जो बढ़ने लगेगा, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली है जो आपकी मांग के ऊपर है जो सुनवाई होगी, और सुनवाई होगी तो जल्द से जल्द है जो आपके लिए पुरुष आयोग है जो तैयार हो जाएगा, यानी कि आपको न्याय लेने के लिए है जो अब ज़्यादा मशक्क़त नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरीके से है जो आपको शुरुआत करनी चाहिए। अगर आप इस तरीके से शुरुआत करेंगे तो बिल्कुल है जो आपके लिए जल्द से जल्द है जो ये सोल्यूशन निकल के आएगा। तो जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी तो वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर भी करें जो और लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके।